पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी अब चौतरफा घिरती हुई दिखाई दे रही हैं। दरअसल ममता बनर्जी ने कल पश्चिम बंगाल की सड़कों पर उतर करके ऐसा कारनामा कर दिया, या फिर यूं कहें कि एक ऐसी घटिया हरकत की है जिसकी वजह से अब ममता बनर्जी की चारों तरफ थू-थू हो रही है। Supreme Court की भी अब इस मामले में एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। जो आरजी कर मेडिकल कॉलेज और जो अस्पताल में जो वीभत्स और नृशंस बलात्कार की घटना को अंजाम दिया गया और उस पर ममता बनर्जी का जो ढुलमुल रवैया देखने के लिए मिला, खास तौर पर कल जो ममता बनर्जी की सरकार की तरफ से हरकत की गई उससे दरअसल पूरा जो देश है वो भौचक्का रह गया कि आखिरकार पश्चिम बंगाल में सरकार किसकी है, भारतीय जनता पार्टी की? क्या भारतीय जनता पार्टी का वहां पर मुख्यमंत्री है या फिर वहां पर वाकई में ममता दीदी की सरकार है? तो इन तमाम चीजों को लेकर के अब लोगों के बीच में इतना ज्यादा आक्रोश है और Supreme Court के जो chief justice of India D Y Chandrachud हैं उनसे सीधे तौर पर एक्शन लेने की मांग भी की जा रही है। इसलिए मैंने कहा कि अब इस वीभत्स और नृशंस जो बलात्कार की घटना को अंजाम दिया गया है, जिस पर कहीं ना कहीं ममता बनर्जी ने पर्दा डालने की कोशिश की है, उस घटना में अब Supreme Court की भी एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। ममता बनर्जी ने कल ऐसी क्या नीच हरकत की है उनकी सरकार ने कोलकाता की सड़कों पर, जिसकी वजह से चारों तरफ अब फजीयत हो रही है ममता बनर्जी की और लगातार इस्तीफे को लेकर के दबाव बनाया जा रहा है। इन तमाम पहलुओं पर और क्या मौजूदा अपडेट निकल करके सामने आ रहा है आप पश्चिम बंगाल के राजनीतिक गलियारों से, इसका भी इस रिपोर्ट में हम विश्लेषण करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। ममता बनर्जी ऐसा लगता है जैसे जो बलात्कारी हैं कोलकाता आरजी मेडिकल कॉलेज कांड के, उनके आरोपों पर, उनके दोषों पर या फिर यूं कहें पर्दा डालने की कोशिश कर रही हैं और ममता बनर्जी की कथनी और करनी में एक बहुत बड़ा फर्क दिखाई दे रहा है। कल क्या किया है ममता ने, उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं Supreme Court से जो बड़ा अपडेट आ रहा है। दरअसल ममता बनर्जी के इस ढुलमुल रवैये को लेकर के Supreme Court में एक पिटीशन दायर की गई है और उसमें साफ तौर पर यह कहा गया है कि ममता बनर्जी जिस तरीके का शासन वहां पर शासित करने की कोशिश कर रही हैं, जिस तरीके से ममता बनर्जी की जो पुलिस है उसकी एक तरफा कार्रवाई दिखाई दे रही है, पूरी तरीके से मूक दर्शक बना हुआ है वहां का शासन प्रशासन, इस पर अब चुप नहीं रहा जा सकता क्योंकि ये अब पश्चिम बंगाल की महिलाओं के दरअसल आत्मसम्मान की बात है। इसलिए जो हमारे भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डीवाई चंद्रचूड़, उनसे इस मामले में स्वतः संज्ञान लेने की दरअसल मांग की गई है और cji चंद्रचूड़ से अनुरोध किया गया है कि वो ममता सरकार के खिलाफ में एक्शन लें। एक लेटर भी लिखा गया है chief justice of India D Y Chandrachud को, और उस लेटर में साफ तौर पर यह कहा गया है कि ममता की अराजक सरकार के खिलाफ में जज साहिब स्वतः संज्ञान लें और ममता के खिलाफ में एक्शन लें। क्यों अराजक सरकार बोल करके संबोधित किया जा रहा है ममता की सरकार को, यह भी हम इस रिपोर्ट में जानेंगे। और इस जो बहुत ही ये कहूंगा कि जितनी भी इसकी आलोचना की जाए वो कम है। इस पूरे के पूरे कांड को लेकर के जो गैंगरेप किया गया है, इकतीस साल की जो ट्रेनी डॉक्टर थी उसके साथ में और उसकी हत्या कर दी जाती है, इन तमाम आरोपियों को लेकर के उनके खिलाफ में कार्रवाई करने को लेकर के ममता सरकार नरम पड़ी हुई है। अब दोस्तों सबसे ज्यादा हैरत करने वाली बात, और या फिर यूं कहें कि ममता सरकार का जो सबसे घिनौना चेहरा है वो कल देखने के लिए मिला। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, टीएमसी की सरकार है, वहां पर पूर्ण बहुमत की सरकार है, सब कुछ इनके कंट्रोल में है, वहां का पुलिस, वहां का प्रशासन, वहां पर एक ये समझ लीजिए कि आज की डेट में पत्ता भी नहीं हिलेगा ममता बनर्जी के इशारे पर। लेकिन कल क्या घिनौना चेहरा आया है ममता दीदी का। ममता बनर्जी कल प्रोटेस्ट करने के लिए सड़क पर उतरती हैं। किसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रही थी ममता बनर्जी? वहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार सत्ता पर काबिज है, वहां पर तो ममता बनर्जी की ही सरकार है। तो इसे लेकर के सोशल मीडिया पर लोगों का जो गुस्सा है वो फूट रहा है कि ममता बनर्जी आखिरकार किसके खिलाफ में प्रोटेस्ट कर रही हैं? क्या भारतीय जनता पार्टी कोई अड़विंगा डाल रही है कि ये जो है दोषियों के खिलाफ में कार्रवाई ना हो? ममता बनर्जी सड़कों पर उतर करके अपने ही खिलाफ प्रोटेस्ट करके अपना ही इस्तीफा खुद से ही मांग रही हैं क्या? तो ममता बनर्जी का ये घिनौना चेहरा कल हमें देखने के लिए मिला कि आप सत्ता पर हैं, आप सत्ता पर काबिज हैं, आप सरकार में हैं, आपको प्रोटेस्ट करने की क्या जरूरत है? पूरा का पूरा पुलिस महकमा आपके इशारे पर काम कर रहा है, वहां का शासन प्रशासन आपके सामने घुटने टेक रहा है। आप तो एक चुटकी बजाइएगा, तमाम जो आरोपी हैं, तमाम दोषी हैं, उनको तख्ते पर लटका दिया जाएगा। ले, लेकिन ममता बनर्जी की हिपोक्रेसी देखिए, कैसे असहाय महसूस करवा रही हैं, कैसे पश्चिम बंगाल के लोगों के बीच में कहीं ना कहीं भ्रामक जानकारियां फैलाने की कोशिश की जा रही है। ममता बनर्जी सड़क पर उतर करके ही अपनी ही सरकार के खिलाफ में धरना प्रदर्शन कर रही हैं और ये जो नज़ारे आ रहे हैं दरअसल पाकिस्तान से जो सियासी तस्वीरें आ रही हैं, इसमें हिंदुस्तान तो छोड़िए, अंतरराष्ट्रीय लेवल पर लोग मजाक बना रहे हैं और लिब्रांडू पत्रकारों ने इस पर चुप्पी साध रखी है, कोई कुछ नहीं बोलेगा। एक आध आपको ये बोलता हुआ दिखाई देगा कि भारतीय जनता पार्टी ही अड़चने पैदा कर रही है, इसलिए अपनी ही सरकार के खिलाफ में ममता बनर्जी को धरना प्रदर्शन दे रहा है। तो ये एक घिनौना चेहरा कल देखने के लिए मिला। और सबसे बड़ी बात यह है कि क्या ममता की पुलिस रेपिस्टों को, जो रेपिस्ट हैं, उन्हें प्रोटेक्ट कर रही है? अगर नहीं प्रोटेक्ट कर रही है तो उनकी गिरफ्तारी में, उनके खिलाफ में कार्रवाई होने में इतनी देरी क्यों की गई जब तक सीबीआई जांच के आदेश नहीं दिए गए? सीबीआई जांच के आदेश नहीं दिए जाते तो मुझे लगता है कि ममता की पुलिस तो उनको क्लीन चिट दे देती। मुलायम सिंह यादव की तरह यह कह दिया जाता है बच्चे हैं, गलती हो जाती है। तो अब ममता की पुलिस पर भी सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। वैसे ममता की पुलिस तो वही करेगी जो ममता की तरफ से कहा जाएगा। जब मुख्यमंत्री के आवास से ही कोई फरमान जारी नहीं हो रहा था आरोपियों को अरेस्ट करने के लिए, उनके खिलाफ में सख्त से सख्त कार्रवाई करने में, तो फिर ममता की पुलिस रिएक्ट कैसे करती? और दूसरी बात जो मैंने वीडियो के इनिशियल फेज में ही आपको बताया कि कैसे ममता बनर्जी की कथनी और करनी में बड़ा फर्क है। Mamata Banerjee social media accounts पर, खास तौर पर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनका एक्स, जो पहले ट्विटर था, उस पर ट्वीट करके कह रही हैं, सीबीआई को अल्टीमेटम दे रही हैं कि संडे तक हमें सारे आरोपी गिरफ्तार चाहिए, उन्हें फांसी के तख्ते पर लटकाने की मांग कर रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये तो हो गई इनकी कथनी, और करनी में क्या है? करनी में उन रेपिस्टों को एक तरीके से इनडायरेक्ट वे में प्रोटेक्शन देने की कोशिश की जा रही है। ये मैं क्यों कह रहा हूं? ये इसलिए चूंकि परिवार जो है पीड़िता का, उसका परिवार कह रहा है कि उनकी बच्ची के साथ में गैंगरेप हुआ है, 150 एमएल तकरीबन स्पर्म पाया गया है उसकी बॉडी में। ये किसी एक इंसान का इतना स्पर्म नहीं हो सकता है, यहां पर मल्टीपल लोगों ने गैंग रेप किया है। ममता बनर्जी बचाने की कोशिश कर रही हैं, परिवार आरोप लगा रहा है कि गैंगरेप हुआ है, मेडिकल रिपोर्ट दावा कर रही है गैंगरेप हुआ है, लेकिन ममता सरकार को तो ये सिर्फ और सिर्फ एक जघन्य अपराध और रेप लग रहा है, ये गैंगरेप नहीं लग रहा है। तो ये करनी में उनका बहुत बड़ा फर्क है, कथनी में कुछ और बक रही हैं, करनी में कुछ और कह रही हैं। अब एक और अनूठी घटना सामने आई है जो कि ये डिफाइन करती है कि ममता बनर्जी की करनी और कथनी में बड़ा फर्क है। 40 से 50 लोग हॉस्पिटल पर अटैक कर देते हैं, मेडिकल कॉलेज पर अटैक कर देते हैं और तमाम सबूतों को मिटा दिया जाता है। आप लोग समझिए कि एक ऐसा प्रेमिसेस जहां पर सीधे तौर पर बैरिकेटिंग होनी चाहिए थी चारों तरफ, जहां पर लोगों को घुसने की इजाजत ना हो, लेकिन वहां पर ममता बनर्जी के 40 से 50 गुंडे, टीएमसी के 40 से 50 गुंडे घुसते हैं और वहां पर तोड़फोड़ शुरू की जाती है, तमाम सबूतों को टेम्पर कर दिया जाता है। अब जब सबूत ही नहीं रहेंगे, तो फिर कोई किसी के खिलाफ में सजा का ऐलान कैसे कर सकता है कोर्ट? कल ही मैं एक वर्डिक्ट को पढ़ रहा था Supreme Court के कि एक सत्तर साल के व्यक्ति को रिहा किया गया है सबूतों के अभाव के बेसिस पर। लंबे समय से जेल में बंद था रेप के मामले में, लेकिन Supreme Court ने अपने फाइनल वर्डिक्ट में ये कहा चूंकि उसके खिलाफ में पर्याप्त सबूत नहीं है, इसलिए लैक ऑफ एविडेंसेस उसको रिहा किया जाता है इस मामले में। तो यही किया गया यहां पर भी, सबूतों के साथ में छेड़छाड़ या तो सबूत पूरी तरीके से मिटा ही दिए गए। अब अदालत बिना किसी सबूत के फैसला तो सुना नहीं सकती, अदालत सेंटिमेंट्स का ख्याल नहीं रखती है। अदालत, चूंकि कहा जाता है कि कानून अंधा होता है और जज के जो आंख होती हैं वो उन पर काली पट्टी बंधी होती है क्योंकि उन्हें न्याय देना है। अब आंखों पर बंधी काली पट्टी तमाम सबूत देखती है, बिना सबूत के, बिना एविडेंस के वो किसी के खिलाफ में फैसला नहीं सुनाया जा सकता। इसलिए ये टीएमसी के गुंडे जो है जाते हैं और तमाम सबूतों को टेम्पर कर देते हैं। जब बैकफायर हुआ ये अटैक ममता बनर्जी के ऊपर, कि जब आरोप लगने लगे कि ये ममता की ये सुनियोजित साजिश थी, तो ममता कहने लगी कि ये लेफ्टिस्ट, जो लेफ्ट पॉलिटिकल पार्टी है वहां पर वामपंथी दल है, वो और भारतीय जनता पार्टी के लोग थे और उन लोगों ने जाकर दरअसल इस घटना को अंजाम दिया है। यानी कि आप वहां की मुख्यमंत्री हैं, लॉ एंड ऑर्डर को की जो सिचुएशन है उसे मेंटेन करना आपकी जिम्मेदारी है। आपकी सरकार रहते हुए, आपकी पुलिस रहते हुए, क्योंकि आपको पता था कि उस प्रेमिसेस पे एक वीभत्स और नृशंस बलात्कार की घटना को अंजाम दिया गया है, आपको पता था कि यह बहुत ही सेंसिटिव एरिया है, यहां पर चारों तरफ बैरिकेडिंग या फिर सुरक्षा चाक चौबंद एकदम मजबूत होने चाहिए थे, लेकिन आपकी पुलिस वहां पर लगी रही और आप जानती थी सब कुछ कि ऐसा कुछ होने वाला है, तो फिर कैसे वहां पर सिक्योरिटी में इतनी ढील डाल दी गई? या फिर यूं कहें कि टीएमसी के गुंडों ने पुलिस को अपना I card दिखाया कि हमें ममता दीदी ने भेजा है, ममता सरकार के ऑर्डर है हमारे पास में, इसलिए हमें घुसने दीजिए, और घुसे वहां पर तोड़फोड़ के आपने तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर देखे होंगे किस तरीके से वहां पर इस पूरे के पूरे घटना को अंजाम दिया गया है। और वहां के अब जो तमाम स्टूडेंट्स हैं, तमाम डॉक्टर्स हैं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, वाम दल के कार्यकर्ता हैं, वो ममता के खिलाफ धरना प्रदर्शन करके इस्तीफे की मांग कर रहे हैं, लेकिन ममता बनर्जी तो कुर्सी से चिपकी हुई हैं। बहरहाल इस पूरे के पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।